राम राम भाई और बहनों, कैसे हो आप? आपने बहुत अच्छी तरह से दिवाली मनाई होगी, दीपावली चली गई है, आपकी खुशियाँ बरकरार है और भगवान आपको ऐसी खुशियाँ देता रहे। हर मौसम में, हर बार में, हर दिन में आपको ताज़ा बढ़िया खुशियाँ देता रहे, यही मेरी कामना है। तो आज मैं एक वीडियो विशेष तौर पर लेके आया हूँ, जो आप मेरे नुस्खे को करोगे तो वास्तव में वैसे भी मेरा नुस्खा कोई भी ऐसा नहीं है जो बेकार हो, सारे नुस्खे अच्छे होते हैं और बहुत ही जल्दी कारगर साबित होते हैं। और ये आज भी मैं वीडियो जो बना रहा हूँ और आपको नुस्खा बता रहा हूँ, तो ये मानियो कि ये नुस्खा बहुत कारगर है, आप करके देखना, आपकी भूख बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा कुछ ही दिनों में। जो कहते हैं ना कि भी खाने में अरुचि है, लॉस ऑफ एपिटाइट हो गया, तो उसको खाना बहुत ही अच्छा लगने लग जाएगा और डबल खाना खाना शुरू कर देगा। और खाना खाने के बाद में हाजमा भी बहुत अच्छा रहेगा, कब्ज नहीं होगी। आपके पेट में गुड़गुड़ हो रही है या आंतों में कहीं दर्द महसूस होता है तो ऐसा कुछ नहीं होगा। आपके खून बढ़ाएगा, कमजोरी दूर करेगा। अगर आपके शुगर की लेवल बढ़ा हुआ है तो आपके शुगर लेवल को कम कर देगा और स्तर पे ले आएगा, कुछ ही दिनों के अंदर ले आएगा। आप इसको करके देखना। विशेष तौर पर कि जो स्त्रियां 45-50 की उम्र के बाद में मेनोपॉज हो जाता है उनको, उसके बाद में मेनोपॉज होने के बाद में उनको अचानक से बहुत सी बीमारियां पकड़ लेती है। तो अगर मेरे इस नुस्खे को आजमाएंगे तो ऐसा कोई भी रोग नहीं होगा स्त्रियों के जो मेनोपॉज के बाद में होता हो। बिल्कुल एकदम से सही रहेंगी, उनको पता भी नहीं चलेगा कि कब हम बूढ़े बुढ़ापे की तरफ आ गए हैं और हमारे मेनोपॉज के बाद में जो बीमारियां लगती है वो एक भी बीमारी नहीं लगेगी। ये बहुत ही काम का नुस्खा है, इसको स्त्रियां खा सकती है, बूढ़े खा सकते हैं, छोटे बच्चों को दे सकते हो आप, बड़े जवान खा सकते हैं, कोई भी खा सकता है, किसी भी बीमारी में खा सकता है। बहुत ही जल्दी ठीक करेगा, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम कर देगा कुछ ही दिनों के अंदर। और ये आप आ, आज से ही चालू कर देना और शुरुआत करना है सुबह आपको अंजीर के पानी से। सुबह की शुरुआत करना है अंजीर के पानी से। ये आपको कैसे बनाना है मैं आपको बता रहा हूँ। आप दो अंजीर ले लेना, दो अंजीर लेकर कांच का एक गिलास पानी ले लेना और उसके अंदर ये भिगो देना, ढक्कन लगा के रात भर के लिए छोड़ देना। ऐसे ही आप पाँच सात बादाम लेना और दूसरे बर्तन के अंदर बादाम को भिगोना है, अंजीर के साथ नहीं भिगोना, क्योंकि कई बार बादाम जो होते हैं वो डुप्लीकेट भी होते हैं, उनके ऊपर कलर किया होता है, तो ऐसे में वो कलर उतरेगा तो ख़राब करेगा, इसलिए दूसरे बर्तन में बादाम को भिगो देना। सुबह उठकर वो बादाम छील लेना और अंजीर निकाल लेना। अंजीर आपकी फूल जाएगी, एकदम नरम हो जाएगी। अब आपको क्या करना है कि जैसे एक अंजीर का टुकड़ा मुंह में डालना है, अच्छी तरह चबाना है, ऊपर से पानी पीना है। वही पानी छान के रख लेना है जो अंजीर भिगोई थी, वही पानी पीना है। उसके अंदर न आपको मीठा मिलाना है, कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सिंपल पानी होगा। इसी प्रकार बादाम भी खाते रहिएगा और साथ का साथ वो पानी, अंजीर वाला पानी पीते रहिएगा। इस प्रकार आप रोज़ाना 20 दिन करोगे तो 20 दिन में आपके चेहरे की रंगत घूम जाएगी, आपके शरीर में खून की कमी है तो वो पूरी हो जाएगी। और स्त्रियों में मेनोपॉज के बाद में जो होने वाली बीमारी है उसमें तो रामबाण काम करता है ये नुस्खा। तो आप अंजीर और बादाम दोनों का ये नुस्खा अंजीर के पानी के साथ में लेंगे तो मैंने जितने भी रोग बताए हैं ये सारे रोग आपके ठीक हो जाएंगे और आप एकदम हट्टे कट्टे स्वस्थ नज़र आने लग जाओगे, खून आपका खूब बढ़ेगा। तो ये नुस्खा करके देखना, ये नुस्खा 20 दिन करोगे तो आपको पता चल जाएगा। महीना डेढ़ महीना कर लिया तो आपके शरीर में मैंने जितनी बीमारियां बताई है एक भी बीमारी नहीं रहेगी। इसलिए आप नुस्खा करिए, मेरे को बताना और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।